फर्जी दस्तावेज मामले में समीर वानखेड़े पर हो सकता है एक्शन, गृह विभाग कर रहा high level meeting. Farooq Abdullah के पाकिस्तान से बातचीत वाले बयान पर अमित शाह का हमला। बीएसएफ के अधिकार क्षेत्र को ममता बनर्जी ने बताया संघीय ढांचे में दखल। दुर्गा पूजा उत्सव के बाद बंगाल और असम में बढ़े कोरोना के मामले। एनसीबी के सामने आज पेश नहीं हुई अनन्या पांडे, अब जारी होगा नया समन। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ में श्वेता गर्ग। आप देख रहे हैं prime tv. आइए नजर डालते हैं उत्तराखंड की कुछ खास खबरों पर। लालकुआं में वन अनुसंधान केंद्र में देश की पहले एरोमेटिक गार्डन का उद्घाटन किया गया। आज महाराष्ट्र से आई समाज सेविका वीना राव और यहां के मुख्य वन संरक्षण संजीव चतुर्वेदी ने संयुक्त रूप से एरोमेटिक गार्डन का उद्घाटन किया है। खास बात यह है कि इस गार्डन में 3 एकड़ क्षेत्र में स्थापित किए गए सुगंधित 140 विभिन्न प्रजातियों के संरक्षित किया गया है, जिसमें राम तुलसी और श्याम तुलसी, कपूर तुलसी, अफ्रीकी तुलसी सहित तुलसी के 20 से अधिक प्रजातियां मौजूद हैं। इस दौरान मुख्य वन संरक्षण संजीव चतुर्वेदी ने बताया कि विभिन्न सुगंधित प्रजातियों के संरक्षण किए जाने का उद्देश्य यह है कि इन प्रजातियों के शोध को बढ़ावा दिया जाए, साथ ही भविष्य में स्थानीय लोगों को आजीविका से जोड़ते हुए अधिक से अधिक लोगों को तक जानकारी पहुंच सके।
का एक कंजर्वेशन सेंटर बनाया गया है जहाँ पे सारे एरोमेटिक प्लांट्स पूरे देश से मंगाए गए हैं और इनको कंजर्वेशन और मल्टीप्लिकेशन दोनों होगा और 1-2 साल में सभी लोगों को ये पौधे उपलब्ध भी हो जाएंगे। यहाँ पे ज़्यादातर अगर का जो नॉर्थ में ईस्ट में रहता है वो प्लांट से लेके साउथ में केरला में इलायची छोटी रहती है, वहाँ काला मरी और गूगल, सभी तरह के पूरे देश की प्रजातियों को इकट्ठा किया गया है और ये बहुत ही अच्छा मुहिम चलाया जा रहा है। और तुलसी की लगभग 16-17 प्रजातियाँ यहाँ पर है। महाराष्ट्र में कंजर्वेशन सेंटर में एक ऐसा बनाना चाहिए जहाँ से मैं ये एक सभी राज्यों को अपना अपना कंजर्वेशन सेंटर बनाना चाहिए और यहाँ पे सुरंगी जो महाराष्ट्र की लुप्त होती प्रजाति है, वहाँ भी ये नहीं मिल रही है, वो यहाँ पे कंजर्वेशन सेंटर में लाई गई है। तो इस तरह से बहुत ही बढ़िया कार्य हो रहा है और इसको बहुत ही फैलाना चाहिए पूरे देश में और एक टूरिस्ट स्पॉट जैसे इसको भी यूज़ करना चाहिए ताकि लोगों को, छोटे छोटे बच्चों को जो आज पता नहीं है कि सेंट और इत्र लगा के ही लोग ये कर रहे हैं, बट हम पौधे भी लगा के बहुत अच्छा वातावरण सुगंधित बना सकते हैं।
देश के सबसे बड़े एरोमेटिक गार्डन का उद्घाटन हुआ है। ये देश में अपने तरह का सबसे बड़ा एक सगंध प्रजातियों का केंद्र है। इसमें 140 के करीब प्रजातियां संरक्षित की गई हैं और इसमें पूरे देश के अलग अलग हिस्सों से, दक्षिण भारत से चंदन की प्रजाति, उत्तर पूर्वी भारत से अगरवुड की प्रजाति, तटीय क्षेत्रों से केवड़े की प्रजाति और हमारे तराई के क्षेत्र से जो पारिजात की प्रजातियां हैं, तो इस तरह की अलग अलग प्रजातियों को एक जगह एक साथ लाके संरक्षित किया गया है। इसमें तुलसी की करीब 27 प्रजातियां हैं, इसी तरीके से अदरक की करीब 9 प्रजातियां हैं, जास्मीन की 10 के करीब प्रजातियां हैं। तो इनका उद्देश्य ये है कि इन प्रजातियों को संरक्षित किया जाए, इनके बारे में लोगों में जागरूकता फैलाई जाए और इनके जरिए लोगों की आजीविका के।
कलियर के ग्राम मूलदासपुर माजरा में प्रधान की तरफ से एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में कलियर विधायक हाजी फुरकान अहमद का गांववासियों ने फूलमालाओं से स्वागत किया और चुनाव को लेकर भी विधायक ने कई बातें कही। आने वाले चुनाव में कांग्रेस पार्टी को मजबूत करने के लिए विधायक हाजी फुरकान अहमद को फिर से जिताने का आश्वासन दिया गया है। चुनाव को लेकर कहा गया कि इस समय कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन किया है। कई लोगों हैं जो कांग्रेसी कार्यकर्ताओं को छोड़कर भाजपा में शामिल हो रहे हैं। इसी के साथ सरकार पर निशाना साधते हुए कहा गया कि बीजेपी सरकार का विकास से कोई लेना देना नहीं है और आने वाले समय में कांग्रेस पार्टी की ओर से कहा गया कि युवाओं को रोजगार दिया जाएगा।
ने कांग्रेस ज्वाइन की, उनके साथियों ने, काफ़ी लोगों ने सुमित भाई के नेतृत्व में आज कांग्रेस ज्वाइन करी। मैं इनका बहुत आभारी हूँ और सुमित भाई के आने से हमें इस गांव में काफ़ी मजबूती मिलेगी, क्योंकि हमने पहले भी इस गांव में काफ़ी विकास करा रखा है और आगे भी हमने आज लोगों से वादा किया कि आगे हमारी सरकार आएगी तो हम और ज़्यादा इस गांव में विकास करेंगे। तो आज सुमित भाई का मैं तहे दिल से कांग्रेस परिवार में आने से मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ।
हमारे विधायक जी वैसे भी विकास का आदमी है, तो उनके साथ लग के विकास ही कार्य होगा और हर क्षेत्र में विकास करने का, अपने गांव में तो ही अपने अलग अलग क्षेत्रों में जहाँ पर जान पहचान है वहाँ पे भी विकास।
धनौरी में कांग्रेस विधानसभा Jwalapur प्रभारी Baleshwar ने एक मीटिंग की। इस मीटिंग में विधानसभा Jwalapur के सभी दावेदार मौजूद रहे। वहीं बैठक को लेकर विधानसभा Jwalapur प्रभारी Baleshwar का कहना है कि सह प्रभारी दीपिका पांडे विधानसभा Jwalapur में 3 तारीख को बैठक करेंगी और उस बैठक में हमारा पोलिंग बूथ सबसे मजबूत हो, उसी के मद्देनजर चर्चा की जाएगी और संगठन को जोड़ने का काम किया जा रहा है। इसी के साथ जानकारी दी गई कि बूथ वाइज संगठन बनाया गया है और उसे एक साथ जोड़ने के लिए और मजबूत करने के लिए ये मीटिंग रखी गई है।
गई थी। हमारी सह प्रभारी दीपिका पांडे के कहने पर ये मीटिंग रखी गई, क्योंकि जो संभावित प्रत्याशी हैं, संभावित प्रत्याशियों के लिए एक संगठन को मजबूत करने के लिए और बूथ वाइज जो हमने संगठन बनाया बूथ वाइज, उनको एक साथ जोड़ने के लिए, ये मजबूत करने के लिए हमारे कांग्रेस कमेटी को ये मीटिंग रखी गई थी आज।
अभी 2022 की चुनाव जो है सर पर है, उसी को लेकर के पार्टी गतिविधियाँ बढ़ी हैं और उसी गतिविधि का ये हिस्सा था कि 3 तारीख को हमारी जो सह प्रभारी दीपिका पांडे जी वो Jwalapur विधानसभा में 3 तारीख की बैठक करेंगी और उस बैठक में हमारा पोलिंग बूथ सबसे मजबूत हो, उसी के मद्देनज़र एक प्रशिक्षण कैंप किया।
पिछले दिनों डबल रेड अलर्ट के अतिवृष्टि के दौरान पिंडर घाटी के नारायण बगड़ प्रखंड में पानी की खराब लाइन को ठीक करने की कोशिश की गई। सैकड़ों लोग हजारों टन मलबे के नीचे दब गए। इस घटना की सूचना पर खराब लाइन को ठीक करने के लिए गए दो युवक अचानक हजारों टन मलबे में दब गए। घटना की जानकारी मिलते ही ग्रामीणों की टीम मौके पर पहुंची। प्रशासन ने भी तत्परता दिखाते हुए एसडीआरएफ और एनडीआरएफ सहित रेगुलर पुलिस, राजस्व विभाग की टीमों को राहत और बचाव कार्य के लिए तैनात किया। इस बीच सूबे के मुख्यमंत्री ने भी डुगरी गांव पहुंचकर लापता युवकों के परिजनों से मुलाकात, प्रशासन को निर्देश दिए कि राहत और बचाव कार्य में कोई भी कोताही नहीं बरती जाए। बाजपुर के ग्राम रामपुरा साकर में प्राथमिक विद्यालय के सौंदर्यकरण के लिए शिक्षा विभाग से 14 लाख रुपए की राशि स्वीकृति की है। सरकारी पैसों को लेकर जानकारी देते हुए ग्रामीणों ने आरोप लगाया है कि विद्यालय के सुंदरीकरण और रिपेयरिंग के लिए धनराशि स्वीकृत हुई है। ठेकेदार मनमानी करते हुए इस काम में लीपापोती कर रहे हैं और जो कमी हो रही है वो ठेकेदार की वजह से हो रही है। ग्रामीणों ने जमकर हंगामा किया और उपखंड शिक्षा अधिकारी प्रेमा बिष्ट से गुणवत्ता के साथ कार्य करा करने की मांग की है। गांव वालों का कहना है कि स्कूल की दावेदारी में दरारें पड़ी हुई हैं और फर्स्ट पर भी ऊबड़ खाबड़ हो रहा है, लेकिन ठेकेदार बिना रिपेयरिंग के ही काम कर रहे हैं और सौंदर्यीकरण के नाम पर लीपापोती की जा रही है। रुड़की के रामपुर रोड स्थित एक बैंकेट हॉल में आयोजित कार्यक्रम में मुख्य अतिथि पूर्व विधानसभा अध्यक्ष गोविंद सिंह कुंजवाल शामिल हुए। विधानसभा अध्यक्ष गोविंद सिंह कुंजवाल का कहा कि कांग्रेस और कांग्रेसी कार्यकर्ता काफी ज्यादा मजबूत है और बूथ स्तर पर अच्छा काम कर रहे हैं। कांग्रेस के कार्यकर्ता एकजुट होकर काम कर रहे हैं। गोविंद सिंह कुंजवाल ने उम्मीद जताते हुए कहा कि इस बार रुड़की विधायक कांग्रेस का ही बनेगा। इसी के साथ उन्होंने ये भी कहा कि इलाके की महिलाओं में कांग्रेस पार्टी को लेकर काफी ज्यादा उत्साह है।
आज माननीय गोविंद सिंह कुंजवाल जी प्रदेश संगठन की तरफ से यहाँ आए संगठन को जागृत करने के लिए, ताकि चुनाव नज़दीक आ रहा, हमारे कार्यकर्ता एक्टिव हो जाएं और आपस में पार्टी को मजबूत करने के लिए तालमेल बनाएं। इस कार्यक्रम में गोविंद सिंह जी ने कुछ चुनाव जीतने के नुस्खे बताए हैं, उस पर हमारे साथी अमल करेंगे।
रुड़की महानगर कांग्रेस के कार्यकर्ताओं का एक सम्मेलन हमारे प्रभारी श्री गोविंद सिंह कुंजवाल जी, विधायक और पूर्व विधानसभा अध्यक्ष, उन्होंने किया था। इसमें संगठन को कैसे मजबूत किया जाए, 2022 के विधानसभा चुनाव की क्या रणनीति हो, इस संबंध में कार्यकर्ताओं से संवाद के लिए वो आए थे। नहीं, पार्टी फोरम में कार्यकर्ता को अपनी बात रखने का अधिकार होता है। जिन्हें पद नहीं मिला उन्होंने भी अपनी बात रखी और जिनके और विचार थे उन्होंने भी अपनी बात रखी। और जब सरकार बनेगी तो थोड़ा बहुत सम्मान सबको मिलेगा।
आज हमारे प्रभारी गोविंद सिंह कुंजवाल जी आए हैं और उन्होंने संगठन की एक मीटिंग ली है, क्योंकि अब 2022 का हमारा चुनाव है सर पर, और उन्होंने संगठन को मजबूत करने के लिए टिप्स दिए हैं और जो भी हमारे टिकट के प्रबल दावेदार होंगे उन लोगों के लिए भी उन्होंने कुछ टिप्स दिए हैं कि सभी लोगों को संगठित होके पार्टी को एकजुट होके पार्टी को मजबूत करना है। और वही हम लोगों का हर हार्ड वर्कर का यही उद्देश्य है कि पार्टी कैसे मजबूत हो। तो उसी से रिलेटेड हमारे गोविंद सिंह कुंजवाल हमारे जो प्रभारी हैं और जाना माना चेहरा है उत्तराखंड के गोविंद सिंह कुंजवाल जी, तो उन्होंने जो टिप्स दिए उनको हम फॉलो करेंगे रुड़की के लोग। बिल्कुल आपने बहुत प्यारा क्वेश्चन करा है कि महिलाएं जो हैं बहुत लंबे समय से बहुत मजबूती से, आप लोग सब जानते हैं, जितना भी मीडिया का है, रुड़की की जनता है, वो सब जानते हैं कि मैं बहुत लंबे समय से पार्टी की सेवा करती आ रही हूँ। और अब हमारी प्रियंका गांधी जी ने 40% महिलाओं को टिकट देने की बात कही है और वो बिल्कुल इम्प्लीमेंट होगा यूपी के अंदर। तो यूपी से लगा हुआ उत्तराखंड है, तो अभी हमारे प्रभारी कुंजवाल साहब हैं जो हमारे पार्टी का बहुत मजबूत स्तंभ हैं, उन्होंने भी ये बात कही है कि महिला को कम्प्लीटली कंसिडर किया जाएगा रुड़की से। तो I am so happy कि जो मैंने मेहनत करी है, जो मैं परिवार से निकली हूँ कि मुझे समाज का सेवा करना है और अपने कांग्रेस पार्टी को बहुत मजबूती से आगे बढ़ाना है और इंदिरा गांधी जी की तरीके से और प्रियंका गांधी जी की तरीके से हमें पार्टी के कार्यकर्ताओं को मजबूत करना है, अपने रुड़की 31 विधानसभा को मजबूत करना है और एक दृष्टांत देना है कि कांग्रेस के जो लीडर होते हैं, कांग्रेस का जो विधायक होता है, वो किस तरीके से इस रुड़की का विकास कर सकता है।
आज।
विकासनगर में आज धान क्रय केंद्र में आम आदमी पार्टी के जिला अध्यक्ष गुरमेल सिंह राठौड़ के नेतृत्व में आम आदमी पार्टी कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन किया। आप नेता ने कहा कि विकासनगर में धान क्रय केंद्र खोला गया है। धान क्रय केंद्र से किसानों को 15 दिन बाद का टोकन दिया जा रहा है और धान क्रय केंद्र पर मात्र कांटे से किसानों का धान तोला जा रहा है। लेबर भी पर्याप्त मात्रा में नहीं है और साथ ही बेमौसम हुई बारिश ने किसानों की धान की फसल बर्बाद कर दी है। वहीं धान क्रय केंद्रों पर किसानों की दुर्दशा हो रही है। उन्होंने कहा कि किसानों के लिए धान क्रय केंद्र पर एक और कांटा और धान क्रय केंद्र मार्केट से बाहर खोला जाए और लेबर बढ़ाई जाए, जिससे कि किसानों का धान समय पर खरीदा जा सके। वहीं धान क्रय केंद्र के वरिष्ठ विपणन अधिकारी रंजना ने कहा कि किसानों की सुविधा के लिए धान क्रय केंद्र में धान की तोल के लिए कांटे लगाए हुए हैं।
यहाँ पर किसानों का धान विक्रय केंद्र बनाया गया है, क्रय केंद्र, लेकिन यहाँ ना तो स्टाफ है इनके पास और ना ही एक कांटे पे सुबह से शाम तक तोल होता है। और हमारे किसान जिनका नंबर ये 10 दिन बाद का दे रहे हैं, 15 दिन बाद का दे रहे हैं, वो शाम तक इंतजार करके घर चला जाता है। बरसात हो रही है बेमौसमी, किसान बर्बाद हो रहा है, लेकिन उत्तराखंड सरकार होश में नहीं आ रही है। एक तो कृषि कानून लागू कर कर जो हमारा किसान का धान खेत से ही उड़ जाता था वो संतुष्ट था उसमें, लेकिन आज उसकी दुर्दशा हो रही है, किसान मारा गया है। और हमारी अभी जो यहाँ पे सेंटर इंचार्ज है उनसे बात हुई है, उनसे हमने निवेदन किया है कि आप एक तो तोल कांटे बढ़ा दें और दूसरा लेबर बढ़ा दें। उन्होंने कहा है मैं अपने उच्चाधिकारियों से बात करती हूँ और ये किसानों की समस्या का समाधान करती हूँ।
धान खरीद के लिए गवर्नमेंट ने कांटे लगाए हुए हैं। विकासनगर में 2 कांटे चल रहे हैं अभी हाल और उन पे स्मूथली काम हो रहा है। मुझे तो नहीं लगा कि कोई व्यवस्था चरमराई हुई है।
विकासनगर में मूसलाधार बारिश ओलावृष्टि से पछवादून विकासनगर क्षेत्र के काश्तकार को इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। जो धान खेतों में काट कर रख गया है वो अब बर्बाद हो रहे हैं और किसानों की फसलों की भारी नुकसान हुआ है। धान की फसलों में सबसे ज्यादा नुकसान की बात सामने आ रही है। एसडीएम ने लेखपालों को ओलावृष्टि से हुए नुकसान का आकलन कराने के निर्देश दिए हैं। आफत बनकर आई बारिश ने किसानों के चेहरे की खुशी छीन ली है। मंडियों में रखी गई धान की फसल को भी नुकसान होने का खतरा बना हुआ है। रुक रुक कर हो रही बारिश से फसलों के जलमग्न होने का खतरा पैदा हो गया है, जबकि कुछ दिनों पहले जिन फसलों की बुआई की गई थी उन्हें भी नुकसान होने की आशंका बनी हुई है। विकासनगर ब्लॉक के कृषि प्रभारी MPS Chauhan ने बताया कि ब्लॉक के लगभग प्रत्येक गांव में धान की फसल को नुकसान होने का अनुमान है।
रात ज़बरदस्त बारिश आई और बारिश के साथ साथ जो है तूफान भी चला, जिससे हमारे ओले भी डले है, जिससे हमारी जो है धान की फसल व गन्ने की फसल जो है सत्यानाश हो चुकी है।
ओले भी
खेतों में पानी के तालाब बन गए हैं, जिससे कटे हुए धान जो है हमारे जो कटे हुए धान थे वो काले पड़ चुके हैं।
कुछ जड़े हुए पड़े
और दिक्कत यह आ गई है कि अब इन्हें धानों को अगर हम सुखा के जो है मंडी ले जाते हैं तो वहाँ पे जो है वो उनकी मनमानी चल रही है। वो लोग कहते हैं कि तुम्हारा धान काला हो गया है, नमी हो गई है, हमारे फसल को कोई नहीं उठान हो पा रहा है और गन्ना हमारा सत्यानाश हो गया है।
हम लेने।
आने वाले टाइम में जो है अगर गन्ने को हम खड़ा भी करते हैं तो उसको चूहे खा जाएंगे ये। इसलिए हमारी सरकार से यही विनती है कि हमारे धान को जो है सही उसमें सरकारी खरीद की जाए और साथ साथ जो है हमें कुछ काश्तकारों को ऐसा मुआवजा दिलाया जाए जिससे जो है हमारे खर्चों की पूर्ति हो सके।
भाई बारिश पड़ी हुई है, अब इसमें बोले ओले भी पड़े हैं और फसल झाड़ भी पड़ी कुछ, और जो है उसे ले नहीं रहा, उन्हें कह रहे 9 तारीख के बाद लेंगे, इनको दिवाली है।
लॉकडाउन खुलने के बाद भले ही स्कूल और कॉलेज खुल चुके हैं, लेकिन उनमें गरीब छात्रों के सामने शिक्षा ग्रहण करने के लिए काफी समस्या देखने की अक्सर मिलती रहती है। ऋषिकेश में भी गरीब बच्चों के साथ कुछ इसी तरह का हो रहा है। जरूरतमंद छात्रों की जरूरत संज्ञान में आने के बाद लायंस क्लब देवभूमि ऋषिकेश के सहयोग से पुलिस क्षेत्राधिकारी ने जरूरतमंद छात्रों को पाठ्य सामग्री वितरित की है। बता दें कि सभी लाभार्थी छात्र झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले हैं, जिनके अभिभावक मजदूरी और कूड़ा बीनने का काम करके अपना जीवन यापन करते हैं। आर्थिक स्थिति कमजोर होने की वजह से अपने बच्चों को महंगाई के इस दौर में पाठ्य सामग्री नहीं दिला पा रहे हैं, जिसको देखते हुए पुलिस क्षेत्राधिकारी डीसी डोंडियाल ने भविष्य में भी जरूरतमंद छात्रों के लिए यह कदम उठाया और भविष्य में मदद का भरोसा दिया है। अपने संबोधन में उन्होंने छात्रों को मन लगाकर पढ़ाई करने के लिए भी कहा है। स्टेशनरी पाकर छात्र भी खुशी से फूले नहीं समा रहे हैं।
ये लॉयंस क्लब और हेल्पिंग हैंड के सौजन्य से ये जो कार्य किया जा रहा है, ये अपने आप में इतना बड़ा कार्य है और ये किसी भी समाज में अगर इस तरह के कार्य करने वाले लोग हों तो वो समाज अपने आप में परिपूर्ण होता है, यही मेरी धारणा है। और बड़ी खुशी की बात है कि ऋषिकेश जैसी छोटी जगह में इतना बढ़िया कार्य ये संस्थाएं लगातार कर रही हैं।
देखिए, हमारे लॉयंस क्लब में ये परंपरा रही है कि जो 6 मेन पिलर्स हैं उनमें से है एक विज़न, स्वास्थ्य और शिक्षा, भूख। तो हमारा उसका जो मेन पिलर्स में से एक पिलर है कि हम शिक्षा पे बहुत ध्यान देते हैं। जहाँ पर शिक्षा का अभाव है उसमें हम जो भी समाज के लिए कर सकते हैं वो हम करते आए हैं और करते रहेंगे। इसके हमारे क्लब में इसके अलावा एक प्राथमिक विद्यालय नंबर 10 को भी अडॉप्ट किया हुआ है, उसमें भी जो है हम इसी तरह के कार्यक्रम करते हैं। वहाँ फर्नीचर है, वहाँ पे एक टीचर की व्यवस्था कर रखी है।
मसूरी के ग्राम क्यारकुली इलाके में दो बच्चे 10 फीट गहरे तालाब में गिर गए। तालाब में गिरकर दोनों बच्चों की मौत हो गई है। वहीं बच्चों की चीख पुकार सुनकर परिजन घटनास्थल पर पहुंचे। बाद में पुलिस को भी घटना की जानकारी दी गई। घटना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने स्थानीय लोगों की मदद से बच्चों के शव को बाहर निकाला। बच्चों की मौत से परिजनों में शोक का माहौल है।
देखिए, आज मॉर्निंग में एक सूचना आई थी कि दो बच्चों की डूबने से मौत हो गई है और उसमें फिर देखा गया था, जब उस पर पूछताछ की गई तो उसमें जो उनकी माताजी थी उन्होंने सर्वप्रथम देखा कि वहाँ पर बच्चे डूब गए हैं और उसके बाद जब बच्चों को रेस्क्यू किया गया और हॉस्पिटल ले जाया गया तो दे वर ब्रॉट डेड। तो यहाँ पर एक फिश पॉन्ड बनाया गया था, लगभग 20 फीट लंबा, 10 फीट चौड़ा, और उसमें काफ़ी पानी भरा हुआ था जिसमें डूबने से इनकी मौत मृत्यु हुई है।
उत्तराखंड की अब तक की खबरों में बस इतना ही और देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv. नमस्कार।